जी आया है नूँ प्यारे विद्यारतियों, English Medium दी 8th Class दी Math Book, Chapter No.4, Data Handling, Exercise 4.4, ये दे next questions 3, 4th, 5th and 6th इस वीडियो विच आसी करांगे, तुसी वीडियो नो बड़े के आंदे नाल देखो, सुनो आते समझो, answers नूँ अपनी notebook विच कॉपी ड़न कर लो, पर बाद विच्चों अपने अपकरंदी प्रैक्टिस भी जरूर करो, सुवाव शुरू करिए, इसी चैनल दे उत्ते प्यारे विद्यारतियों, अपना 8th Class देना जुड़ियों, तिन प्ले लिस हो रही है, एक है कि 8th Science, जैदे विच्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इक बचेसों एक विद्यारति नुग लड़का हुई है, लड़की कोई है? यह सकता है स्टूइंट के और नहीं है इस सेलेक्टेड एदा मुनीटर दे वजह चुने आ जानता है किने फाइंड दी प्रोबिलिटी देट मुनीटर इस अबॉइ अगर बड़ा सौका सवाल है बच्यों जिवेसी पहले स्वाल की तेने वह सिवा बॉल लगी है और विच ब दिवाल दी तो अगरा सब्सक्रिक्टोंट गाराएंग के ऐस वाइंड आद वोना इन्या ऑश्यों प्रोबिलिटांगर व्यां फिर्द डेटेड अउर्ट अगराएंड तो इस इक्लिलिएंट के उन्या टेक्ट थैक्डिर दोनों पार्ट्टली सद्री आली इन्स ऑन्या 27, so 3 is the common factor, 3, 4, 12, 3, 9, 27, so 4 upon 9 is the probability that the selected monitor will be a boy, ठीक है, अगे चलिए, हुन आगे बच्छो, पार्ट 2, ठीक है, same उसी तरह, बिलकुल, only thing is the number of favorable outcomes will change now, so total number of favorable outcomes is equal to number of girls, क्योंकि उन गर्ल दीगाल हुरी है, so number of girls किन यह है बच्छो, 15, so is equal to 15, therefore probability that monitor is a girl is equal to 15 upon 27, 3, 5, 15, 3, 9, 27, so 5 upon 9 is the probability that the monitor is a girl, किना सिंपल स्वाल है बच्छो होना, so इन जो प्रेक्टिसिक को दिवार कर लोगे, तो अगला स्वाल देखिए हुना, question number 5, one letter is selected from English alphabet, English alphabet दा मलें जिदा साधी बच्छों पंजाबी बच्छों पैंती हुन्दी है, उड़ा एड़ा एड़ा एड़ी से सापैंती अखर ने, इसी तरह English विच बच्छों किने अखर ने, यह तो लेके Z तक 26 अखर ने, सो इथे English alphabet दा मतलब है बच्छों अंग्रेजी दी वर्न माड़ा जिवें साधी पंजाबी दी वर्न माड़ा हुन्ती है, ठीके, सो केंदे वन लेटर में इस वन अखर एक अखर चुने आ गेंदा है, केंदे फाइंड दी प्रोबबिलिलिटी दा इड़ा वावल, वावल क इच फे आई नियागा, जे के हैंना ऐसारे एगने, कॉंसोनेंट, सो ऐसा अनुपता वना चीद है, जेसा अनुप इंग्लिश अलफवेट दा निपता आएगा, जेसा अनुप वावल दा निपता आएगा, जे तुसी इंग्लिश ग्रेमर दे वीडियो देखोगे होच्छ टोटल नंबर आउटकम्स ठीक है, टोटल नंबर आउटकम्स इस इकल्टू नंबर आफ लेटर्स इन इंग्लिश अलफवेट, टोटल सारी अगरेजी दी वर्ण माला विच किन्ने अखर होंदेने, चब्दी, या पता होना चीद है, गिनके देख लो, ए तो लेके Z तक, फिर आगे बच्छों, पार्ट बन सी करना है, अबाउग है, टोटल नंबर आउटकम्स इस इकल्टू नंबर आफ वावल्स इन इंग्लिश अलफवेट, किन्ने अंदेने, पांच, ऐसा नों पता होना चीद है, पांच वावल्स ओंदेने, बच्छों, इंग्लिश आगे चैनलीए अगे चलीए, और पहे च्छों रोपर ला इंग्लिश ऑजेगी, अब्र आउपर ला स्टुक्छर सेम रहीग, तोटल नंबर आउटकम्स इस इकल्टू नंबर आउटकम्स इस एकल टू नंबर आउच पांच ऑंपन हावल्स इन्दीश इस अलफवापट, is equal to 21 therefore the probability that it is a consonant is equal to 21 upon 26 at 21 favorable outcomes at total outcomes as a dagya answer question number six interesting question following plane figures are divided into equal parts equal parts which divide equal parts and one part is selected at random find the probability that the selected part is shaded shaded फ्रिटे अन्षेडिड निकीती होई जेते कोई नी कीती होई जेते रांग नी पाया ठीके ना अशेडिड पाट पाट अगया पहले स्वाल जैसी किता जी ग्रीन बॉल्स रेट बॉल्स व्याओ जें ना बॉइ गर्ल कॉंसंड वाओल उन्हें उन्हें अन्षेडिड वर्शों पहानी कोई आगी है उन्हें वाक-वाक शवद दे के वाक-वाक वाक वाकवक स्वाल सुन जाएगे तांगी ट्वाड़ा जो सिधांत आगे ने concept आगे ने चंकी तरह क्लियर हो जाएगे किमें असी रोज दी प्रेक्टिकल लाई जिच प्रोबिलिटी नू बरत देयां और बच्चे उन करिए वन बाई वन और देखा पहले असी पार्ट याबला लमा के ठीके इच चरकल है गा है and there are sectors ठीके so we know that the probability of an event is given by EE is equal to number of favorable outcomes divided by total number of outcomes total number of outcomes is equal to total number of sectors total number of parts 8 यह तो गिल लो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 total parts that is the total number of outcomes and part one can they shaded total number of favorable outcomes is equal to number of shaded parts shaded part के नहें बच्छे गिल्ड हो 1 2 3 4 5 सो साथ है 5 आगया therefore the probability that the selected part is shaded is equal to 5 upon 8 5 upon 8 answer आगया सौखा होन देखिए second part which total number of favorable outcomes is equal to number of unshaded parts part shaded नहेंगा हो कि नहें एक दो तिन so is equal to 3 therefore the probability that the selected part is unshaded is equal to 3 upon 8 किना सौखा है बच्छो आउन अगले पाट दिखिए उन आगया बच्छो बी से दिविच अगा टाव्डा रेक्टेंगल ठीक है रेक्टेंगल लेगा है स्टार्टिंग होई लिखनी है पूरी इस्ता थी हुन टोटल नंबर आउटकम्स चेंज हो जानगी है वो सेक्टर से के इतने स्क्वेर्ट जागन है किन्यने बच्छे दो गिल्ड़ो वन टू थ्री इतना गिल्ड़ो फिर वन टू थ्री ओर फाइफ थी इंटु फाइफ फिफ्टीन एको तिन तिन छे तिन नौ तिन बारा तिन पंद्रह सो टोटल आउटकम्स होगी है पंद्रह ठीक है फुन टोल नंबर अफ यरुब आउटकम्स इगल नंबर उटयू एगल वन टूल उट यह पो एक थी तो तिन चार पंच छे सत अट एट ठीक है जीएएफ देर फोटी अटे इसलेक्टेड पाइट ओन यह थीजिओ उट लेट पॉन एट इड़ू टो शुट आवन फिफीं तो स तो इस एकल तो 7, therefore the probability that the selected part is unshaded is equal to 7 upon 15, 7.15 that is our answer, ओव देखिए ओंगे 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 और देखो नेक्सपार्ट इसी तरह शुरू करना है, we know that the total number of outcomes फिर चेह ओंगे इते हो गिंद्नी है त्याना, एक दो तिन चार पंज छे सत अट नौ 1 big triangle is divided into 9 equal triangles, so 9 आगिया, so part 1, total number of favorable outcomes is equal to number of shaded parts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीके जी, so करना हो गया, the probability that the selected part is shaded is equal to 6 upon 9, 6 upon 9, so 3 to the 6, 3 to the 9 is equal to 2 upon 3 is our answer, आग अगे ला देखिये, total number of favorable outcomes is equal to number of unshaded parts, करना है, 1, 2, 3 is equal to 3, therefore the probability that the selected part is unshaded is equal to 3 upon 9, 3 upon 9, 3 upon 3, 3 to the 9 is equal to 1 upon 3, किना सोख्या बच्चियों, बस हरे एक स्वाल नू बड़ी रीज देनार, बड़ी प्यार देनार, एक एक वार तुसी प्यारे बच्चियों जरूर कर लगो, ते देखो तो उनू किना चंगा लगेगा, ते टोड़ाप confidence किना बदिया हो जाएगा, और तुसी दारे स्वाल एक किसी रूप विच बदल के आजवे, तुसी उनू करन जोगे हो जाएगा, तो प्यारे विद्यार कियों, ऐसी टोड़ी एक्सराइस 4.4 दे अगले 3 स्वाल, 4, 5, 6, तुसी एसी तरह नेवनार, उत्शानार, अनुशासनार अपनी पढ़ाई करी चलो, ते अगले वीडि एना बोडोगा तानू अगा.